हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई। तो कैसे हैं आप सब? आज हम देखेंगे केमिस्ट्री, बिहार पॉलिटेक्निक के केमिस्ट्री के सिलेबस और इसमें फर्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे। देखिए, बिहार पॉलिटेक्निक में केमिस्ट्री जो रहता है तीस क्वेश्चन रहता है, प्रत्येक क्वेश्चन चार मार्क्स का रहता है, तो टोटल जो मार्क्स होगा वह हो जाएगा वन फिफ्टी केमिस्ट्री में। वन फिफ्टी में देखिए, वन फिफ्टी में फर्स्ट पॉइंट होगा पदार्थ की प्रकृति यानी nature of mater के बारे में पढ़ेंगे। केमिस्ट्री का सिलेबस में फर्स्ट है पदार्थ की प्रकृति यानी nature of mater. सेकंड है परमाणु संरचना, इसी प्रकार है रेडियो सक्रियता, रासायनिक बंधन, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण, ये सब जितना भी टॉपिक है हम आने वाले वीडियो में आपको बताएंगे। रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक संकेत सूत्र एवं समीकरण, परमाणु द्रव्यमान इकाई या फिर मोल संकल्पना, गैसीय नियम, रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा परिवर्तन, ईंधन, सूर्य और नाभिकीय ऊर्जा, धातु एवं अधातु, घोल या विलयन के बारे में भी जानेंगे। इसी प्रकार जल एवं जल की कठोरता के बारे में भी, भी जानेंगे। अम्ल, क्षारक एवं लवण के बारे में जानेंगे। महत्वपूर्ण लवण, कार्बन एवं उसके यौगिक, प्रमुख गैस, कार्बनिक यौगिक में तत्वों की पहचान करना सीखेंगे। इसी प्रकार औद्योगिक रसायन में कौन कौन सा यौगिक आता है उसके बारे में भी हम जानेंगे। आज हम देखेंगे फर्स्ट टॉपिक पदार्थ की प्रकृति के बारे में आज हम देखेंगे। चलिए देखते हैं। फर्स्ट टॉपिक जो है वह है पदार्थ की प्रकृति यानी nature of mater के बारे में। इसमें जो है हम तीन टॉपिक पढ़ेंगे मुख्य रूप से। एक तो है पदार्थ का वर्गीकरण और पर, यानी classification of matter. Classification of matter जो है वह दो प्रकार से होता है। एक तो शुद्ध होता है, शुद्ध पदार्थ, और सेकंड होता है अशुद्ध पदार्थ। और शुद्ध पदार्थ में क्या होता है कि इसका गुण निश्चित होता है, लेकिन अशुद्ध पदार्थ के कोई भी गुण निश्चित नहीं होता है। इसका ये जो है अशुद्ध पदार्थ वह दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के अनिश्चित अनुपात के मिलने से बनता है, इसलिए इसका जो गुण रहता है वह दोनों शुद्ध पदार्थ के गुण के जितना अनुपात में मिलाया जाता है उतना अनुपात में उसका गुण भी मिलता है, लेकिन निश्चित नहीं रहता है, यह भी ध्यान रखिएगा। लेकिन शुद्ध पदार्थ में जो है जो है गुण निश्चित रहता है। शुद्ध पदार्थ को दो भाग में बांटा गया है, फर्स्ट है तत्व, सेकंड है यौगिक। तत्व जो है इसका सूक्ष्मतम कण परमाणु होता है, लेकिन यह ध्यान रखिएगा कि परमाणु जो है वह स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता है, यानी एक परमाणु कोई भी ब्रह्मांड में नहीं पाया जाता है अकेला। परमाणु जो है वह हमेशा अणु के रूप में ही पाया जाता है। जैसे ही परमाणु को अणु को तोड़िएगा तो वह परमाणु में टूट जाता है, लेकिन परमाणु जो है तुरंत जो है अणु में परिवर्तित हो जाता है।
इसमें देखिए तत्व होगा और यौगिक होगा। तत्व के सूक्ष्मतम कण परमाणु है, लेकिन यौगिक के सूक्ष्मतम कण अणु, अणु होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। यौगिक जो है वह दो तत्वों के निश्चित अनुपात के मिलने से बनता है, लेकिन तत्व जो है यह परमाणु के मिलने से बनता है। तत्व जैसे कि धातु हो गया, धातु हो गया, उपधातु, ये जितना है तत्व है। यौगिक जैसे कि एन हो गया, यौगिक हो गया, ये इसका जो एक सूक्ष्मतम कण होगा वह अणु होगा, यह भी ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार अशुद्ध पदार्थ में मिश्रण आता है। मिश्रण एक प्रकार के अशुद्ध पदार्थ के उदाहरण है और मिश्रण दो प्रकार के हो सकता है, समांगी और विषमांगी। समांगी में इसका अवयवी कण जो रहता है वह संपूर्ण भाग में एक समान नहीं रहता है, एक समान हो रहता है। और विषमांगी में अवयवी कण का जो भाग रहता है वह संपूर्ण भाग में यानी मिश्रण के संपूर्ण भाग में असमान रूप से रहता है, घुला हुआ या फिर मिला हुआ, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला टॉपिक है सेकंड टॉपिक इसमें, वह है रासायनिक संयोग के नियम यानी लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन। इसमें देखिए मुख्य रूप से तीन पॉइंट हम पढ़ेंगे। फर्स्ट तो अस्थिर अनुपात का नियम यानी लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, इसको जो है वह प्राउस्ट ने सत्रह सौ नवासी में दिया था। या ध्यान रखिएगा कि अस्थिर अनुपात का नियम सत्रह सौ नवासी में प्राउस्ट ने दिया था। इसमें कहता क्या है कि यहाँ देखिएगा, इसके अनुसार एक ही रासायनिक यौगिक के विभिन्न नमूनों में एक ही प्रकार के तत्व भार के विचार से हमेशा एक निश्चित अनुपात में परस्पर संयुक्त रहता है। इसका अर्थ हुआ कि कोई भी यौगिक हो उसमें तत्वों के निश्चित अनुपात में मिल, मिलने से ही यौगिक बनता है। अर्थात तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से यौगिक यौगिक बनता है। यही बोलता है स्थिर अनुपात का नियम। और यह भी बोलता है कि कोई भी यौगिक हो उसमें जो तत्व मिला रहता है वह यौगिक कहीं से भी उठाएं, जैसे समुद्र से पानी लीजिए या फिर नदी से पानी लीजिए या फिर आप अपना मोटर वाला पानी लीजिए, उसमें जो है रासायनिक अनुपात जो है एच टू और ओ टू का वह हमेशा वन अनुपात एट रहता है। यही बोलता है अस्थिर अनुपात का नियम। इसमें जैसे एग्जाम्पल है, एच टू ओ में भार के विचार से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात रहता है वह वन अनुपात एट रहता है। इसी प्रकार सी ओ टू में कार्बन और ऑक्सीजन का भार के विचार से अनुपात जो रहता है वह बारह अनुपात बत्तीस रहता है। इसको सरल रूप में लिखते हैं तो थ्री अनुपात एट, एट आता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला जो इसमें पॉइंट आता है वह गुणित अनुपात का नियम, यह ध्यान रखिएगा। गुणित अनुपात के नियम जो है वह डाल्टन ने 1803 में दिया था। 1803 नहीं याद रहता है तो नहीं याद रखिए, डेट नहीं याद रहा है आ, आ रहा है तो नहीं याद रखिएगा, लेकिन यह याद रखिएगा कि वैज्ञानिक कौन था। जैसे स्थिर अनुपात का नियम कौन दिया तो प्राउस्ट ने, गुणित अनुपात का नियम कौन दिया तो डाल्टन ने। और गुणित अनुपात के नियम के अनुसार कहता है डाल्टन कि इनके अनुसार यौगिक जो है वह तत्वों के निश्चित और सरल अनुपात के मिलने से बनता है। ध्यान रखिएगा, निश्चित बोला गया स्थिर अनुपात के नियम में भी, लेकिन सरल अनुपात इसमें लगाया गया है। जैसे निश्चित अनुपात हो गया बारह अनुपात बत्तीस, लेकिन इसका सरल अनुपात हुआ थ्री अनुपात एट, यह ध्यान रखिएगा। है <clears throat> जैसे ध्यान दीजिए, एच टू ओ में जो है वह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का सरल अनुपात है वन अनुपात एट, और एच टू ओ टू में यानी हाइड्रोजन पेरोक्साइड पेरोक्साइड में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का सरल अनुपात एक अनुपात सोलह है, यह भी ध्यान रखिएगा। तो अगला जो टॉपिक आता है वह डाल्टन का परमाणु मॉडल यानी डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। इसमें तीन तीन पॉइंट पढ़ेंगे। जैसे देखिए, डाल्टन जो कहता है कि पदार्थ सूक्ष्म अविभाज्य कणों से बनता है। डाल्टन ने कहा था पहले कि पदार्थ जो है वह सूक्ष्म अविभाज्य कण से बना है, जिसे परमाणु कहते हैं, और परमाणु का ना तो नाश होता है ना ही निर्माण होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। और अगला पॉइंट जो है इसमें बिंदु वह दो या दो से अधिक तत्व बाहर के विचार से सरल अनुपात में संयोग कर यौगिक का निर्माण करते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। तत्व जो है दो या दो से अधिक तत्व बाहर के विचार से सरल अनुपात में, पीछे हम बताए हैं गुणित अनुपात के नियम के अनुसार ही जितना भी तत्व है वह सरल अनुपात में ही मिलकर यौगिक का निर्माण करता है। अब अगला जो पॉइंट है इसमें वह है यौगिक के सूक्ष्मतम कण को अणु कहते हैं, जिसमें सभी परमाणु सभी प्रकार से समान होते हैं, यह भी ध्यान रखिएगा। जितना भी यौगिक है उसका सूक्ष्मतम कण तो अणु है, लेकिन अणु को यदि तोड़िएगा तो उसका सूक्ष्मतम कण परमाणु हो जाता है अणु का। तो जितना भी परमाणु मिलेगा एक अणु में वह उसका गुण समान रहेगा अणु के गुण के जैसा, यह भी ध्यान रखिएगा। तो अगला जो आता है यहाँ तक जो है चैप्टर समाप्त हुआ। अब चलिए इसमें देखते हैं इसका प्रैक्टिस क्वेश्चन। इसका प्रैक्टिस क्वेश्चन जैसे देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जल के नमूने में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के भारों का अनुपात एक ही पाया जाता है, यह किस नियम की पुष्टि करता है? यह जो है अस्थिर अनुपात का नियम, गुणित अनुपात का नियम, द्रव के अविनाश का नियम, व्युत्क्रम अनुपात का नियम। इसका जो राइट आंसर होगा वह ये होगा अस्थिर अनुपात का नियम। पीछे हम बता चुके हैं कि विभिन्न स्रोत से जल दीजिएगा तो उसका जो रासायनिक सूत्र या फिर अनुपात रहेगा हाइड्रोजन ऑक्सीजन का वह समान ही रहेगा, या जो है अस्थिर अनुपात का नियम स्थापित करता है। सेकंड है अस्थिर अनुपात नियम के प्रतिपादन किसने किया, यह ध्यान रखिएगा, हम बताए थे आपको कि प्राउस्ट ने किया, अस्थिर अनुपात का नियम का प्रतिपादन प्राउस्ट ने किया। अब अगला जो क्वेश्चन है वह है हाइड्रोजन एच टू ओ एवं H two O two, hydrogen peroxide और जल का बनना पालन करता है अस्थिर अनुपात के नियम का, गुणित अनुपात के नियम का, दोनों नियम का इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह बी होगा, गुणित अनुपात के नियम का पालन करता है। जितना भी यौगिक है वह सभी जो है गुणित अनुपात के नियम के ही पालन करता है। अस्थिर अनुपात के नियम पुराना हो गया, दोनों नियम अस्थिर अनुपात के नियम सिर्फ रहेगा यह भी पालन करता है, लेकिन इसमें जो है सरल अनुपात भी रहना चाहिए, इसलिए इसका राइट आंसर जो रहेगा वह गुणित अनुपात के नियम होगा। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है अब वह है, जैसे देखिए, पदार्थ अविभाज्य सूक्ष्म कण से बना है, वे अविभाज्य कण कहलाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, तो इसका अणु, इसका जो होगा वह परमाणु होगा। ध्यान रखिएगा, अणु नहीं मारिएगा, यौगिक यहाँ पे नहीं बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है पदार्थ अविभाज्य सूक्ष्मतम कण। अविभाज्य बोल रहा है तो पर, अणु जो है विभाज्य है परमाणु में। अब पहले माना गया था कि परमाणु जो है अविभाज्य है, तो यहाँ पे परमाणु होगा आंसर, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। लेकिन अब के अनुसार परमाणु भी विभाज्य है। अब अगला जो क्वेश्चन है वह विरंजक चूर्ण है। विरंजक चूर्ण क्या है? तत्व है, यौगिक है, मिश्रण है। इसके बारे में आपको हम अगला आगे आने वाले चैप्टर में बताएंगे। यह जो है एक यौगिक है विरंजक चूर्ण। इसी प्रकार बारूद है, बारूद भी एक प्रकार के एक तत्व है, यौगिक है या फिर मिश्रण है। तो बारूद जो है एक प्रकार के मिश्रण है, यह यौगिक नहीं है, यह जो है मिश्रण है बारूद है, यह भी ध्यान रखिएगा। पदार्थ के अणु का निम्नलिखित में कौन गुण नहीं है? स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, गोलीय होता है। जैसे देखिए, पदार्थ के अणु का निम्नलिखित में से कौन गुण नहीं है, तो यह जो होगा इसका राइट आंसर वह है बी, गोलीय होता है। स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है अणु, हाँ पाया जाता है। रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग नहीं लेता है अणु जो है रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग नहीं लेता है, परमाणु लेता है, यह भी ध्यान रखिए। लंबाकार, त्रिभुजाकार, वर्गाकार आदि होता है, हाँ होता है, लेकिन गोलीय नहीं होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला जो क्वेश्चन है वह पदार्थ के परमाणु को निम्न में कौन गुण नहीं होते हैं? स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है, स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता है परमाणु, यहीं पे फर्स्ट आंसर हो जाएगा इसका। रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग लेता है, हाँ लेता है परमाणु। पदार्थ का विभाजकन है, हाँ यह राइट होगा। गोलाकार होता है, हाँ यह सही होगा। लेकिन अणु जो है वह गोलाकार नहीं होता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अणुओं का बृहद संग्रह कहलाता है, क्या कहलाता है? यौगिक, तत्व, मिश्रण, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह यह होगा यौगिक। यौगिक जो है उसका सूक्ष्मतम कण अणु होता है, इसलिए यौगिक अणुओं का बृहद संग्रह यौगिक कहलाता है। इसी प्रकार परमाणुओं का बृहद संग्रह कहलाता है तत्व, यौगिक, मिश्रण, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ए तत्व।
इलेवन नंबर क्वेश्चन है, वह पदार्थ के परमाणुवाद के प्रणेता थे, इसका राइट आंसर होगा कौन? तो डाल्टन। यहाँ डाल्टन के परमाणु सिद्धांत हम पीछे पढ़ाएँ आपको। अब अगला क्वेश्चन है, वह प्लास्टिक होता है विद्युत का कुचालक। यह जितना भी क्वेश्चन है ये आने वाले चैप्टर में आपको पढ़ाएं पढ़ाएंगे, ये चैप्टर में ये क्वेश्चन दे दिया है इसलिए हम आपको बता दे रहे हैं। तत्वों के ऐसे सूक्ष्मतम सूक्ष्मतम कण जो मुक्त रूप से नहीं रहते हैं लेकिन सभी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं कहलाते हैं तो परमाणु। परमाणु जो है सूक्ष्म सूक्ष्मतम कण है तत्व के, लेकिन मुक्त रूप से नहीं रहता है, वह रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है, यह भी ध्यान रखिएगा। अणु जो है यौगिक के सूक्ष्मतम कण है लेकिन अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है अणु, यह भी ध्यान रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, वह डाल्टन के परमाणुवाद के अनुसार परमाणु अविभाज्य है। हाँ, परमाणु अविभाज्य है, इसके अनुसार परमाणु के केंद्र में नाभिक होता है नहीं, परमाणु गोलीय होता है, परमाणु का आकार नाभिक के आकार से छोटा होता है। इसका राइट आंसर जो होगा वह यह होगा परमाणु अविभाज्य होता है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, वह वह ज्ञान जिससे किसी विषय का संगठित क्रमबद्ध और सामान्य बोध होता है कहलाता है मनोविज्ञान। मनोविज्ञान हो गया, जंतु विज्ञान हो गया, विज्ञान हो गया, आधुनिक विज्ञान। इसका राइट आंसर होगा सी, यानी विज्ञान। यह जो है आपसे नहीं पूछ सकता है, यह जो है ये चैप्टर में ही सिर्फ दे दिया है। अगला क्वेश्चन होगा, वह कार्बन एक तत्व है क्योंकि यह दो या अधिक सरल पदार्थों से में विघटित नहीं किया जा सकता। इसका राइट आंसर जो होगा यही होगा, कार्बन जो है एक तत्व है, क्यों? क्योंकि यह दो या अधिक सरल पदार्थों में विघटित नहीं किया जा सकता। सरल पदार्थ बोल रहा है, अणु या फिर परमाणु के बारे में नहीं बोल रहा है। पदार्थ यानी एक पदार्थ के ऐसे एक अपना ही गुण होता है, सब कुछ अपना होता है, उसके गुण अलग होते ही पदार्थ जो है दूसरा हो जाता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। शरीर में रक्त रक्त रक्तअल्पता की बीमारी होने का कारण है, यहाँ शरीर में रक्त अल्प रक्त के कमी की बीमारी होने के कारण है, तो इसमें राइट आंसर जो होगा वह होगा ए, लोहे की कमी के कारण रक्त अल्प रक्त अल्प यानी रक्त के, के कमी हो जाता है शरीर शरीर में लोहे की कमी के कारण। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि चीनी का जलीय विलयन है तत्व यौगिक मिश्रण यौगिक परमाणु, तो इसका जो राइट आंसर होगा वह मिश्रण होगा, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन है वह एक तत्व विद्युत एवं ऊष्मा का सुचालक है, आघातवर्धनीय और तन भी है, अतः यह तत्व है स्टेनलेस स्टील, रेत, हीरा, पीतल। इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ए। इसका जो राइट आंसर होगा, रुकिए, एक तत्व विद्युत एवं ऊष्मा का सुचालक है, यह आघातवर्धनीय और तन्य भी है, अतः यह तत्व है। रेत नहीं हो सकता, हीरा नहीं हो सकता, पीतल, स्टेनलेस स्टील। इसका जो राइट आंसर होगा वह पीतल भी हो सकता है, स्टेनलेस स्टील भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि दोनों जो है धातु है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इसका जो राइट आंसर होगा वह मार लीजिए दोनों, ठीक है। निम्नलिखित में कौन यौगिक है? अधातु, तत्व, उपधातु, अणु। इसका जो राइट आंसर होगा अणु। उपधातु यौगिक नहीं, परमाणु है सभी, यानी तत्व है सभी, यौगिक नहीं है, ध्यान रखिएगा। धातु, उपधातु, धातु नहीं है। इसका जो राइट आंसर होगा वह डी होगा, अणु। यहाँ तक जो है इस चैप्टर जो है समाप्त हुआ आपका। यदि आपको पसंद आया है वीडियो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.